भाई 391 लीटर्स का तीन सौ नब्बे इक्यानवे लीटर्स का बूट स्पेस कौन सी गाड़ी दे रही है भाई? दे तो रही होगी बट हुंडई एक्सटर ने मेरी नीड्स के हिसाब से बहुत अच्छा काम किया है, इतना बड़ा बूट स्पेस दे के। हाँ जी आ, कैसे हैं सारे? तो आज की वीडियो में सबसे ख़ास बात कि मैंने Hyundai Exter क्यों चूज़ की और मेरा अभी तक का भाई 20 दिनों में इस गाड़ी को मैं 900 किलोमीटर 900 किलोमीटर ऑलरेडी चला चुका हूँ और 20 दिनों के अंदर अंदर और लगभग लगभग 900 किलोमीटर का मेरा ओनरशिप एक्सपीरियंस आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। तो बने रहिएगा इस वीडियो के साथ। तो भाई Hyundai Exter मैंने चूज़ क्यों की उसके बहुत सारे रीजंस में से तो अगर मैं शुरू करूँ तो कहाँ से शुरू करूँ पहले तो ये सोचना पड़ रहा है। बट एक मेजर रीज़न इसको लेने का सबसे पहले भाई इसका जो सेगमेंट आता है वो है एक मिनी एसयूवी या क्रॉस ओवर। इसको मैं मिनी एसयूवी बोलूँ या क्रॉस ओवर बोलूँ या एक हाइब्रिड कार बोलूँ, जो कि आज की ट्रेंडिंग कार, कारों में से एक ये Hyundai Exter बन चुकी है। तो सबसे पहले मुझे इसका ये जो क्रॉस ओवर सेगमेंट या बोलूँ तो मिनी एसयूवी सेगमेंट जो पसंद आया उसके बारे में उसके बारे में सोचूं तो सबसे पहली बात मेरे माइंड में आती है दी बेस्ट कार. तो Hyundai Exter लेने का सबसे बड़ा रीज़न, जो सबसे पहला रीज़न मैं बता सकता हूँ आपको, ये था कि ये एक मिनी क्रॉसओवर है और एक तरह का ये आप बोल सकते हैं कि आ, एक मिनी एसयूवी की कैटेगरी में आप इसको डाल सकते हैं। बिकॉज इसका सबसे पहले तो जो ग्राउंड क्लियरेंस है, अब मैं एक एक करके पॉइंट्स के पॉइंट्स पे आ जाता हूँ। सबसे पहले जो इसका ग्राउंड क्लियरेंस है वो आपको लगभग लगभग 185 mm का मिल जाता है, 185, जो कि आपकी इंडियन रोड्स के हिसाब से बहुत ही परफेक्ट बैठता है। तो मैं सबसे पहले जो मेरे माइंड में जो बात आई थी वो ये आई थी कि मैं एक मिनी एसयूवी या एसयूवी कैटेगरी की कार इसलिए पसंद करूँ या क्रॉसओवर कार इसलिए पसंद करूँ क्योंकि इसका जो ग्राउंड क्लियरेंस है वो 185 के अराउंड है। तो ड्राइव करने में अभी तक मैंने इसको 900 किलोमीटर ड्राइव कर चुका हूँ, तो ड्राइव करने में मुझे सबसे बड़ी अच्छी बात ये लगती है कि छोटे मोटे गड्ढे, छोटे मोटे ऑब्स्टिकल्स, परेशानियाँ तो ये कार वैसे ही निकाल देती है। दूसरा, दूसरे पॉइंट पे आ जाते हैं कि मैंने Hyundai Exter क्यों चूज़ करी। तो Hyundai Exter चूज़ करने के पीछे भाई आप इसका लुक तो चेक करिए एक बार। ये जो लुक है, ये जो लुक है, मुझे इसको five out of ten number मैं इसको इसके लुक में देना चाहूँगा। तो इस लुक की वजह से कहीं ना कहीं मुझे ये मिनी एसयूवी कार जो थी वो पसंद आई। और इसके लुक को अगर मैं पूरी आपको डिटेल में आपको बता दूं तो इस लुक से हम लोग इसका फ्रंट प्रोफाइल कुछ इस तरह का कुछ इस तरह से आता है, जो कि एक बहुत ही बोल्ड लुक मुझे प्रोवाइड करवाता है। तो ये बोल्ड लुक, बोल्डनेस इस गाड़ी की बहुत ज़्यादा पसंद की जा रही है, तभी तो इस गाड़ी का वेटिंग पीरियड काफ़ी अच्छा आता है। साइड व्यू, साइड प्रोफाइल आप चेक कर लीजिए इस गाड़ी की, तो उसमें भी ये गाड़ी बहुत आपको बढ़िया दिखेगी और इसका जो लुक साइड प्रोफाइल से भी बहुत अच्छा देखने को मिल जाता है।
इसके अलावा बात कर लेता हूँ तो इसके बैक एंड की तो बैक एंड में भी ये गाड़ी अपने पूरे पूरे मार्क्स स्कोर करती है। तो लुक्स वाइज में आपको मैंने 360 व्यूज़ का दिखा दिया है। 360 यानी कि ऊपर से भी देख लीजिए वैसे तो। बट 360 व्यूज़ की बात भी छोड़ दीजिए, आप देख लीजिए इसका जो लुक है, इतना बोल्ड लुक आता है जो मारुति और बाकी गाड़ियों के जो एस सेगमेंट्स हैं, उन गाड़ियों को काफ़ी काफ़ी मैच करता दिखता है। और जैसे ही इसके लुक्स के बारे में बात करें तो ज़रूर ज़रूर हमें बात करनी चाहिए इसके स्पेस की। तो स्पेशियस के मामले में भी Hyundai Exter मुझे निराश नहीं करती है। तो उसके बारे में भी मैं आपसे बात करना अभी शुरू कर देता हूँ कि स्पेस के मामले में गाड़ी ने मुझे कैसे परफेक्टली एक परफेक्ट कार चूज़ करने के लिए हेल्प करी। तो चलिए शुरू करते हैं पहले इसकी बैक साइड स्पेस से। अब देखिए, जब भी मैं गाड़ी में एंटर करता हूँ तो गाड़ी में एंटर करते हुए आपको एक अच्छे स्पेस की रिक्वायरमेंट तो रहती ही रहती है। तो जब भी आप अगर बात करते हैं इसकी स्पेस की तो मैं आपको इसको आराम से बैठकर दिखा देता हूँ। मैं हालाँकि फ्रंट में जब बैठता हूँ तो सीट को काफ़ी पीछे करके बैठता हूँ, तब भी मेरी जो लेग्स हैं, वो जो स्पेस है, जो स्पेस मुझे मिलता है गाड़ी के अंदर, वो बहुत शानदार, बहुत ज़बरदस्त स्पेस मुझे देखने को मिलता है। तो स्पेस के मामले में देख लीजिए, जो आपके साथ में जो पैसेंजर्स हैं, उनको भी कोई परेशानी, मेरी हाइट लगभग लगभग फाइव नो नाइन की है और और इस हाइट के साथ भी, और हालाँकि मैंने अपनी जो फ्रंट सीट है काफ़ी पीछे खींच रखी है, तब भी मुझे इतना स्पेस देखने को मिल रहा है कि पिछला पैसेंजर कंफर्टेबली होकर इस गाड़ी में बैठ सके। तो स्पेस के मामले में मुझे ये गाड़ी बहुत बहुत अच्छी लगी, इसलिए मैंने Hyundai Exter को चूज़ किया। तो Hyundai Exter चूज़ करने के पीछे रीजंस तो आपके पास बहुत सारे हो सकते हैं कि ऐसा नहीं है कि आप Hyundai Exter को आ, कि चूज़ क्यों किया आपने और और आप लोग क्यों चूज़ करें, बट सबसे पहले जो मुझे इसका पसंद आया वो स्पेशियस स्पेशियस ये गाड़ी इतनी थी कि भाई मेरी नीड्स जो थी वो बहुत बाकमाल पूरी हो रही थी। अब देखिए फ्रंट में भी जब मैं आ जाता हूँ, फ्रंट में आने के बाद भी ये गाड़ी देख लीजिए आप कितने प्रॉपरली कंफर्टेबली तरीके से आप इसके स्पेस को एडजस्ट कर सकते हैं और सीट्स पे आप बहुत कंफर्टेबली और ड्राइविंग सीट पे तो मैं भी बहुत कंफर्टेबली इस पे बैठ सकता हूँ और मेरा जो स्पेस है डैशबोर्ड से लेकर मेरे पैर का बीच का स्पेस वो आप चेक कर सकते हैं कितना मुझे इस गाड़ी को ड्राइव करते हुए कंफर्ट रहता है और मैं एडजस्टेबली अपने मतलब प्रॉपर तरीके से कंफर्ट तरीके से long drives, short drives, traffic drives आराम से मैं कर पाता हूँ। चलते हैं अपने नेक्स्ट पॉइंट पे। स्पेस के बाद जो नेक्स्ट पॉइंट आता है, भाई इस गाड़ी के बेस मॉडल में भी जो बेसिक फीचर्स हैं वो भी इन्होंने इतने बाकमाल दिए हुए हैं कि भाई बेसिक फीचर्स में भी इतना कुछ। सबसे पहले अगर हम बात कर लें इसकी की की, देख लीजिए ये की है, ये की जो है ये मतलब बेस मॉडल से यही की आपको सेंट्रल लॉकिंग की मिल जाती है और आप इस गाड़ी को लॉक, अनलॉक और बूट लॉक और इतना कमाल के फीचर्स अगर आप बेस मॉडल में ही गाड़ी के प्रोवाइड करेंगे तो कोई भी कस्टमर, कोई भी लोग इस गाड़ी के दीवाने तो ऑटोमेटिकली ही बन जाते हैं। Alright, so this is the basic feature जो होना ही चाहिए। सेंट्रल लॉकिंग का फीचर मेरे हिसाब से तो किसी भी गाड़ी में होना ही चाहिए, मिलना ही चाहिए, जो कि कई कई कंपनीज प्रोवाइड नहीं करती हैं और वो एक बात सही नहीं है कहीं तक, तो because ये नीड है, ये बेसिक नीड है और इसकी रेंज भी अच्छी खासी है। रेंज भी कभी किसी नेक्स्ट वीडियो में आपको मैं ज़रूर इसकी रेंज भी आपको चेक करवा दूंगा, आप उसको देख लीजिएगा। ऑलराइट, नेक्स्ट जो पार्ट है वो एक इंपॉर्टेंट पार्ट है यंगस्टर्स के लिए और सभी के लिए इवन, इसका जो इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर है, देखिए बेस मॉडल से ही एक डिजिटल आपको इंस्ट्रूमेंट इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिलना शुरू हो जाता है। इसमें बहुत सारे मोड्स आपको driver assistance, cluster lights, convenience के तौर पे बहुत सारे आपको फीचर्स मिल जाते हैं, जो कि एक डिजिटल मीटर वो भी बेस मॉडल में मिलना एक हुंडई कंपनी ने बहुत अच्छी बात यहाँ पर मुझे लगी कि हुंडई कंपनी ने बहुत अच्छा रिजल्ट, बहुत अच्छी एक्सपेक्टेशंस को पूरा करते हुए ये चीज़ की है। और ये तो चलो मैंने आफ्टर मार्केट इंस्टॉल करवाया है, उसके लिए मैंने आपको एक अलग से वीडियो, मैंने प्रीवियस वीडियो जो मेरी थी उसको, उसमें मैंने ऑलरेडी आपको बता दिया था कि मैंने आफ्टर मार्केट गाड़ी में क्या क्या इंस्टॉल करवाया था। ऑलराइट, सो this इस इस सेगमेंट में अगर आप मुझे बेस मॉडल में इतना कुछ प्रोवाइड कर रहे हैं तो कहीं ना कहीं ये मेरी नीड पूरी कर देती है और कुछ एक कंट्रोल्स जो कि आपके बेस मॉडल में आ जाते हैं तो मुझे वो गाड़ी वहाँ की पसंद आ जाती है। ऑलराइट, बाकी कॉमन फीचर्स हैं। उसके अलावा जैसे आप बात करते हो कि फ्रंट पावर विंडोज़ की और बैक एंड मैनुअल विंडोज़ की, वो तो मॉडल के हिसाब से डिपेंड करता है कि आप किस किस सेगमेंट में आप जाना चाहते हो, कैसे कैसे आप जाना चाहते हो। ऑलराइट, तो बेटा तो ये तो था, ये तो था बेसिक चीज़ें जो मुझे काफ़ी अच्छी लगी। आप देख लीजिए यहाँ पर भी काफ़ी अच्छी उन्होंने स्पेसिंग्स एंड स्पेसिंग सामान रखने के लिए इसका जो ग्लव बॉक्स है वो भी काफ़ी स्पेशियस है और बाकी कॉमन कॉमन फीचर्स तो आप सभी गाड़ियों के बारे में जानते ही जानते हैं। तो दिस और और इस गाड़ी में जो और इस गाड़ी को जो खास और चीज़ें बनाती हैं वो है इसका इंजन नॉइस। आपको पता है Hyundai की जो गाड़ियां हैं, जितनी भी गाड़ियां हैं, उनका इंजन नॉइज़ ना के बराबर होता है। इस तरह इस टाइम मैंने गाड़ी की गाड़ी स्टार्ट कर दी है और आप गाड़ी का इंजन नॉइज़ बताइए कितना है। मिनिमल तो होता ही होता है, बट आप सुनिए और बताइए कि अंदर कैबिन में बैठने के बाद इस गाड़ी का इंजन नॉइज़ लगभग लगभग आपको ना के बराबर ही सुनने को मिलेगा। एक बार आप चेक कर, कर लीजिए, देख लीजिए, बिल्कुल मिनिमल इंजन नॉइज़ के बराबर ये गाड़ी आती है। ऑलराइट, तो गाड़ी की जो इस गाड़ी को चूज़ करने का एक और रीज़न था कि इस गाड़ी की जो पिकअप है वो भी काफ़ी काफ़ी ज़्यादा अच्छी पिकअप है। एक्चुअली मैं टाटा पंच की तरफ जा, जा रहा था, बट उस गाड़ी में थ्री सिलेंडर होने की वजह से उसकी इंजन नॉइज़ और गाड़ी का पिकअप जो है वो कहीं ना कहीं मुझे फील नहीं किया। अपनी पुरानी गाड़ी के कंपैरिजन में करूँ तो वो पिकअप और वो जो इंजन नॉइज़ थी मुझे पसंद नहीं आई, इसलिए मैंने टाटा पंच कैंसिल कर दी। बट मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि टाटा पंच बेकार गाड़ी है, वो भी अपनी सेगमेंट में एक बेस्ट कार है सेफ्टी फीचर वाइज। अब सेफ्टी फीचर्स से अगर मैं बात करूँ तो आपके आपके थ्रू अगर मैं सेफ्टी फीचर्स की बात करता हूँ तो बेटा बेटा बोलता हूँ बार बार टीचर हूँ, टीचर की आदत है और हैबिट में आ जाता है। अगर मैं सेफ्टी फीचर्स के से अगर इसको कंपेयर करता हूँ तो सेफ्टी फीचर्स में कहीं ना कहीं ये सिक्स एयर बैग्स की फीचर्स आपको किस गाड़ी में मिलते हैं मुझे बताइएगा ज़रूर। वो सिक्स एयर बैग्स बहुत अच्छे मुझे लगा कि इस गाड़ी में इन्होंने प्रोवाइड करवाया है। तो ये चीज़ कुछ चीज़ें हैं जो बेसिक चीज़ें हैं, जो बेसिक नीड्स हैं। और इसकी लाइट्स आप चेक कर लीजिए, बहुत बहुत यूनिक लाइट्स में ये गाड़ी आती है। इसकी सेंट्रल लॉकिंग और इसका सब कुछ पावर आउटपुट बहुत बेटर लगता है मुझे। और एक सेंट्रल लॉकिंग से ही इसकी गाड़ी या फ्रंट जो लाइट्स हैं, हेडलाइट्स हैं, काफ़ी अच्छे हैं, सेटिस्फैक्ट्री है। हालांकि इसको मुझे अपग्रेड करवाना पड़ेगा, अपग्रेड करवाना पड़ेगा, बिकॉज हो सकता है कि ये लैम्प्स की वजह से, येस एक्सटर में ये थोड़ा सा इशू, इशू भी क्या बोलूँ, और एक्सटर में एक थोड़ा सा मुझे ये फीडबैक ज़रूर देना चाहूँगा हुंडई कंपनी को कि अपने लैम्प्स को थोड़ा और पावर, पावरफुल कीजिए, थोड़ा सा और इसको जानदार बनाइए, ताकि नाइट ड्राइव में प्रॉब्लम आती है। नाइट, ये मैं, मेरी गाड़ी है, मैं तारीफ़ ही नहीं करता रहूँगा। नाइट राइड में इसके लैम्प्स के थ्रू प्रॉब्लम आती है, एक्चुअल में प्रॉब्लम आती है। मैंने 900 किलोमीटर, 900 किलोमीटर इस गाड़ी को ड्राइव कर चुका हूँ ऑलरेडी, तो प्रॉब्लम आई है मेरे को। हालांकि उसका भी एक सोल्यूशन है कंपनी के पास, उसका सोल्यूशन भी हम इसको कुछ टाइम में मैं इसको इस लैम्प्स को अपग्रेड करवा लूँगा। इसमें आप प्रोजेक्टर लैम्प्स या उसके अलावा आप बहुत सारी चीज़ें इसमें ऐड करवा सकते हो, या इसी को एलईडी में कन्वर्ट करवा सकते हो। But halogen lamps are good, fine है, बट आप उससे भी ज़्यादा उसमें अपने डी आर एल्स, हालांकि कंपनी बोलती है कि अभी तक इसके बेस मॉडल के डी आर एल्स हमने अभी तक मार्केट में प्रोवाइड नहीं करवाए हैं, तो उन डी आर एल्स को भी मैं जल्दी ही अपग्रेड करवा दूंगा और इसके हेलोजन लैम्प्स की जो पावर है उसको मैं अपग्रेड करवा दूंगा। बाकी टाइम के साथ साथ जो इसका रिव्यू एक्सपीरियंस रहेगा वो आपके साथ मैं शेयर ज़रूर करता रहूँगा। और जो मेरा एक्सपीरियंस बीस दिन और 900 किलोमीटर ड्राइव करने के बाद रहा, उसको भी मैं आपके पास टाइम के साथ लाता ही रहूँगा, ताकि आपको भी इस गाड़ी के और फीचर्स देखने को मिल सके। तो आ, बाकी तो देखिए, गाड़ी कौन सी लेनी है ये आपकी चॉइस है, बट गाड़ी वो लीजिए जो आपकी नीड्स को पूरा करती हो। ये ये मेरी नीड्स, बेसिक नीड्स थी जो गाड़ी में मुझे चाहिए ही चाहिए थी, तो मैंने मुझे लगा कि ये बेस्ट कार है सेगमेंट में जो मुझे गाड़ी चाहिए थी वैसी कार है। अदरवाइज़ आपकी चॉइस है, आपकी नीड्स के हिसाब से आपको कौन सी गाड़ी बेस्ट लगती है आपको वो चूज़ करनी चाहिए। तो मेरी नीड्स के हिसाब से हुंडई एक्सटर ने एक्स्ट्रा कमाल किया, एक्स्ट्रा कमाल किया, तो मैंने वो गाड़ी को चूज़ किया। तो मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। Stay tuned. Glow Guruji vlogs channels को, एक टीचर को जो कि पंजाब में आपको पता है मैं पढ़ाता हूँ, एक टीचर को सब देखो सीधी सी बात है, आपको मेरी वीडियोस अच्छी लगती हैं तो आप इसको लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, शेयर कीजिए और बताइए, पूछिए मुझसे आप इस गाड़ी के बारे में और नेक्स्ट वीडियो में क्या जानना चाहते हैं। तो मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, take care, thank you so much.